हलो फ्रेंज बिरन आम हैं प्रशान पराशर और Gl dirton Footec की एक नई वीडियो में आपका सौगत है और आज की इस वीडियो में मैं आपके लेके आया हूँ कोना के standee multi plug एक है कोना का standee multi plug 3-in-one और एक है कोना का standee multi plug 3-plus 2 USB इन multi plugs में mobile stand है, surge protection है, LED light indicator है, international socket है और इनके अंदर anti-slip rubberize mobile holder है तो बताऊँगा इस वीडियो में इनके बारे में करूँगा इनके unboxing तो चलिए करते हैं कुछ tech की बात Glitters Info Tech के साथ तो ये है retail packing in Kona के standy multi plugs की और इन दोनों packet के front में multi plug की photograph है Kona की grinding है और इनका model लिखा हुआ है एक है standy multi plug 3 in 1 और एक है standy multi plug 3 plus 2 USB और इनके अंदर surge protection है total 3 outlet sockets है fast charging है और LED indicator है और ये दोनों ही made in India product है ये जो multi plug 3 in 1 है इसका MRP 215 रुपे है और ये जो multi plug 3 plus 2 USB है इसका MRP 625 रुपे है मगर online है आपको बहुत ही सस्ते price पे मिल जाएंगे और इनका जो best buy link है वो नीचे description में दिया हुए जहाँ पे click करके आप इनको बहुत ही सस्ते price पे purchase कर सकते हैं और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने Glitter's work चैनल को subscribe नहीं करा तो अभी subscribe करें ताकि मेरी बनाई वीडियो की सभी notifications मिलें आपको सबसे पहले और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें और इन packet के अंदर हमें एक एक पीस से multi plugs का मिलता है अगर इनकी build quality की बात करी जाए तो दोनों ही completely polycarbonate के बने होई हैं और दोनों का design और build quality almost similar है सिरफ difference है front में दो USB ports का जो की 3 in 1 plug में missing है और इनकी back side में जो 3 pins नहीं हुई है ये metal की बनी हुई है इन दोनों ही plugs के front में ये 3 pin socket है और top और bottom में 2 pin sockets हैं और ये international sockets हैं इनके अंदर किसी भी country का कोई भी plug लग जाएगा और इस front socket के नीचे एक LED light indicator है जो की इसकी power on और off को indicate करता है और इसके नीचे ये mobile stand है इसके ओपर anti-slip rubber grip लगी हुई है इसके ओपर mobile रखके easily charge किया जा सकता है अब mobile charge करने के लिए कोई ऐसी जगा नहीं डूडनी जिसके इसके कोई table हो या कोई chair लगानी पड़े हमें mobile charge करने के लिए अब इस socket को कहीं भी plug करके हम इसके ओपर अपना mobile रखके charge कर सकते हैं बड़े easily और 3-in-1 model के अंदर हमें charger अलग से लगाना पड़ेगा और उसके बाद phone charge करना पड़ेगा मगर ये जो 3-plus 2 USB वाला model है इसके अंदर 2 USB ports inbuilt है जिससे 2.5 MPS का output नेकलता है तो इसके थूँ mobile fast charge किया जा सकता है बिना किसी charger के और mobile ही नहीं इसके थूँ कोई भी tablet या कोई भी ऐसा device जो कि USB powered हो वो चलाया जा सकता है और बड़े एजिली कोई भी size का mobile इसके उपर fit हो जाता है और बड़ा stable रहता है slip नहीं होता अगर कोई call आती और vibration भी होती है तो भी phone गिरने का खत्रा इसके अंदर नहीं है क्योंकि इसके अंदर एक इस slot बना हुए जहां पर mobile जाके अंदर fix हो जाता है तो इसमें electrical safety के साथ साथ mobile की safety का भी पूरा ध्यान रखा गया है तो ये जो plugs हैं इनके अंदर international socket है surge protection है fast charging है इतने सारे features होने के बाद भी आपको इतने सस्ते price पे मिलता है और अगर आप इनको purchase करने की सोच रहे हैं तो इनका जो best buy link है वो नीचे description में दिया हुए जहाँ पे click करके आप इनको बहुत ही सस्ते price पे purchase कर सकते हैं और मैं ऐसी ही technology और gadgets related videos regular बनाते रहता हूँ अगर आप भी चाहते हैं ऐसी videos regular देखना तो YouTube के ओपर Glitter support चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और bell icon प्रेस करके all दबाएं ताकि मेरी बनाई videos की सभी notifications मिलें आपको सबसे पहले और आप मेरी कोई भी video मिस ना करें फिर मिलूँगा आपको एक नई वीडियो में नई information या नई gadget के साथ तब तक के लिए good bye, take care, जै हिंद, जै भारत